इडिन गार्डेन पर भारत और साउथ अफरीका के मैच की पूरो संध्या पर मैं खड़ा हूँ और ठीक सामने मैं आभी आपको दिखाऊंगा कि मैदान और पिछ में क्या कुछ चल रहा है पिछ के आसपास मैदान पर क्या चल रहा है मैं पूरे दिन ओवरकास रहा और शुक्रवार के दिन यहां पर बारिश भी हुई थी गुरुवार को भी पुड़ी बारिश हुई थी लेकिन अच्छी बात यह रही कि मैच के ठीक एक दिन पहले यहां पर कोई बारिश नहीं हुई फिलहाल मैं आपको दिखाना चाहूंगा कि एडिन पर क्या है नजारा यह देखें फिच को इस तरह से ठका गया है और नजदीक से मैं आपको दिखाना चाहूंगा कुछ दिर पहले तक काफी यहां पर कवर्स थे लेकिन उनको हटा लिया गया है फिच सिर्फ अभी ठकी हुई है मैदान के दूसरी तरफ में आपको ले जाना चाहूंगा यहां पर देखें कुछ चिड़काओ चल रहा है यह चिड़काओ कुछ इंसेक्स आते हैं उनको देख कर भी किया जाता है और कुछ और भी बजह होती हैं जिस बजह से यहां पर इस तरह से खास चिड़काओ किया जाता है और इस तरफ देखें ग्राउंट स्मेल लगे हैं एक दूर सूपर सौपर चलाया जा रहा है खास काटने वाली मुशीम भी चल रही है मतलब यह भारत और साथ अफरिका के बीच मैच को देखते हुए तैयारियों को अंतिम रूप दिया जा रहा है एक सबाल किया गया मैच की पूरु संद्या पर राहुल दविर से कि वो क्या कहना चाहेंगे कि यहां पर जो ड्यू फैक्टर होगा या मौसम इस तरह का रहेगा तो प्लेइंग 11 में कोई बदलाव करेंगे उन्होंने एक बहुत अच्छा जवाब दिया कि मौसम को देखत और उसी विनिंग कम्बिनेशन के साथ उतरेंगे जिसने पिछले मैचों में भारत को चीज दिलाई है जरूर हार्दिक पंडिया नहीं होंगे लेकिन उन्होंने कहा कि जो छे बॉलर्स का उप्शन होता है च्छटा जो गेंदबाज होता है वो बहुत सारे मैचेस में उनक काफी कंफिडेंट थे आश्वस्त थे कि हम पांच बॉलर्स से ही अच्छा करेंगे डियू फैक्टर क्या होगा या पिछले मैचेज में यहां पर लो स्कूरिंग मैचेज हुए हैं पिछले दो मैच जो हुए हैं इसके अलावे स्पिन को मजद मिलेगी या फर पास्ट ऑौलर यहां पर फाया अथाएंगी इसके बारे में उन्हों ने आफ कि हम जो हमारे कंट्रोल में नहीं है हम उसके बारे में नहीं सोते हैं हम बेस्ट कॉम्बिनेशन के साथ उतरते हैं और मैंच जीतने के बारे में सुखते हैं